Hi YouTube, this is Dev and I welcome you all to All About Pets. आप सभी का स्वागत है All About Pets में। और आज हम इस video में बात करेंगे काकारिकीज़ के ऊपर कि kakariki को ब्रीडिंग कैसे कराया जाए, कहाँ से बिलोंग करते हैं, इनकी डाइटरी रिक्वायरमेंट्स क्या है क्या नहीं है, ये सब आज जानेंगे। तो फ़िलहाल आपके सामने जो बर्ड आपको दिख रहा था वो एक्चुअली एक मेल kakariki है, लुटिनो। एंड हमारे पास जो फीमेल है वो एक्चुअली एग्स पे बैठी हुई है, ब्रीडर पेयर है ये। आ, ये रही ग्रीन कलर की है, ओके। इसकी एक आंख है, जो राइट वाली आंख है वो नहीं है। तो मैं एक काम करता हूँ, इसको हटाने के लिए पहले दो बार खटखटाता हूँ एंड then वो हट जाएगी। तो उसने यार चार से पाँच एग्स का एक क्लच हमारे पास दिया हुआ है, ये देखिए पाँच है, जिसमें से मुझे दो से तीन अंडे तो मुझे अभी तक फर्टाइल लग रहे हैं। और क्योंकि इसने क्लच देना स्टार्ट ही करा है, शायद एक आध अंडा और देगी, तो will wait to सी कि कितने और फर्टाइल एग्स यहाँ से मिलते हैं। खैर आगे बढ़ता हूँ, आपको बताता हूँ कि इनकी ब्रीडिंग कैसे करी जाती है। उससे पहले आप इतना जान लीजिए कि ये जो है बर्ड, ये New Zealand में इसका ओरिजिन है, मतलब New Zealand से बिलोंग करता है। और आपको खाने में इनको आप जो cockatiels को देते हैं वही सेम चीज़ आप इनको भी दे सकते हैं, ठीक है। और इनका साइज़ भी लगभग लगभग उतना ही होता है, थोड़ा बल्कि ज़्यादा होते हैं लेकिन, ठीक है। जैसे हमारे पास कॉन्योर्स लीन होते हैं, ये थोड़े मुझे बल्कि से ज़्यादा लगते हैं। डाइट मैंने आपको बता दिया। और हाँ, अगर आपको बजट फ्रेंडली बर्ड चाहिए जो बोलता हो तो आप kakariki ले सकते हैं। कार kakariki जो है बहुत अच्छा टॉकिंग करना सीख जाता है, इनफैक्ट गाना भी ये गाना सीख जाता है। तो अगर आपको talking parrot चाहिए तो आप दे सकते हैं। फ़िलहाल देखिए सॉफ्ट फूड दिया हुआ था इन्होंने, काफ़ी सारा सॉफ्ट फूड इन्होंने खा लिया है। सब सॉफ्ट फूड में वही चना, लोबिया और <clears throat> बाकी सारी जो दाल वगैरह है वो सब यहाँ पे दिया जाता है इनको। तो खाने में भी इनको एज सच कुछ परेशानी नहीं दिखती है। लेकिन एक बात जो आपका ध्यान ये रखना पड़ेगा कि ये जो बर्ड्स हैं काफ़ी ज़्यादा शाई होते हैं। ये तो खैर ब्रीडर पेयर है तो उतना डर नहीं रहा, बट काकारिकीज़ को कंट्रोल करना, आ, उनके इधर उधर भागने को कंट्रोल करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होता है। जितना भी आप इनको आ, मतलब अपने सामने रखें, ये थोड़े से शाई बर्ड्स होते हैं और आपको देख के हो सकता है कि इधर उधर भागने लगे। बट अगर आप उनको ट्रेन करते हैं तो ट्रेनिंग के बाद आपको कोई दिक्कत नहीं आती। खैर ब्रीडिंग में बात करते हैं तो गाइस देखिए, एक लेफ़्ट साइड में बॉक्स लगा हुआ है, एक राइट साइड में बॉक्स लगा हुआ है। तो kakariki की ब्रीडिंग ऐसे ही कराई जाती है। जनरली आप एक बर्ड को एक बॉक्स देते हैं, लेकिन kakariki इसको दो बॉक्स दिए जाते हैं एंड उन दो बॉक्स में से वो चूज़ करके एक में अंडे रखता है। बच्चे बड़े होते हैं उसके वैसे ही, मतलब let's say कि तीन से चार हफ्ते के बच्चे हुए तो वो नेक्स्ट नेस्ट बॉक्स, मतलब जो दूसरा नेस्ट बॉक्स लगा हुआ है उस पे जाके वो अंडे रखना चालू कर देगा। तो ऐसे ही होता है, ऐसे ही ये kakariki जो है ब्रीडिंग करते हैं। मतलब देखिए एक लेफ़्ट साइड में बॉक्स लग गया, और जो इस बॉक्स का साइज़ है बाय द वे, ये एक बाई एक फीट का है, मतलब इसमें 12 inch into 12 inch into 12 inch का बॉक्स है जो कॉकटेल्स में यूज़ होता है। तो अगर आप चाहें तो आप भी इनको इस सेम साइज़ का बॉक्स दे सकते हैं। बॉक्स थोड़ा छोटा भी हो तब भी कोई दिक्कत नहीं है, फिर भी अच्छे से ब्रीडिंग कर लेते हैं क्योंकि इतने बड़े बर्ड्स ये हैं नहीं। खैर आगे बढ़ते हैं। तो मैं आपको अगर बताऊं कि इनकी जो लाइफ स्पैन है ना, ये अराउंड 10 से 15 साल की होती है। और अगर ये ब्रीडिंग की बात करूँ तो जहाँ पे दूसरे बर्ड्स लेते हैं साल भर, वहीं पे ये बर्ड जो है 9 महीने में रेडी हो जाते हैं। ठीक है, एडवाइस तो ये करते हैं कि एक साल में ब्रीड कराएं, लेकिन ये बर्ड्स 9 महीने में भी रेडी कर रेडी होकर ब्रीड करने लगते हैं। और ये छोटा बर्ड नहीं है, ये एक अच्छे मीडियम साइज़ का बर्ड है। तो आप आराम से कोई सेमी एडल्ट पेयर ख़रीद कर 3 से 4 महीना वेट कर कर, क्योंकि semi adult pair around nine you know six seven months का तो होता ही है, 3-4 महीने वेट करके आप इन बर्ड्स को ब्रीडिंग पे लगा सकते हैं। और ये अच्छे ब्रीडर्स होते हैं, मतलब 4 से 6 बच्चे ये आराम से निकाल कर बड़ा कर लेते हैं अपने आप ही। तो ब्रीडिंग में भी इतना कोई झंझट नहीं, बट थोड़ा ये रहता है कि स्पेस ज़्यादा लेंगे क्योंकि आपको एक एक केज में 2 नेस्ट बॉक्सेस लगाने पड़ेंगे, अदरवाइज़ इनको ब्रीडिंग में दिक्कत आती है, अदरवाइज़ ये ब्रीड करते नहीं इतनी जल्दी। खैर यही थी छोटी सी video, होपफुली आपको अच्छी लगी होगी। video अच्छी लगी है तो video को लाइक करिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। ऐसे ही मुझे प्यार देते रहिए और देखते रहिए all about pets. Thank you so much and happy petting, and I will meet you in the next video. Bye bye.